हेलो दोस्तों, डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन। साथियों, आज आप और हम खासतौर पर जो कि bstc की क्लासेज हैं, पीटीटी की क्लासेज हैं, जो एंट्रेंस एग्जाम होगा उसमें जो एक शिक्षण अभिरुचि परीक्षण के जो क्वेश्चंस आते हैं उनके कुछ पाठ्यक्रम है और उसके ऊपर हम बात करेंगे और फिर कौन से टॉपिक पे बात करेंगे वो भी आज हम आपसे सीधे मिलने के प्रयास करते हैं। देखिए, शिक्षण अभिरुचि परीक्षण में मुख्य रूप से आपके ये टॉपिक आ रहे हैं सामाजिक परिपक्वता, सामाजिक परिपक्वता। इसी प्रकार से साथियों एक है लीडरशिप या नेतृत्व और संप्रेषण। एक अगला टॉपिक है व्यावसायिक प्रतिबद्धता और अंतर्वैयक्तिक संबंध, और अंतिम जो आपका टॉपिक आपके सिलेबस में है वो सजगता। साथियों, ये एक छोटा सा पाठ्यक्रम है और इन सभी टॉपिक्स के ऊपर आप और हम अगले 8 से 10 दिन तक बातचीत करेंगे। तो आज अपना जो टॉपिक है वो साथियों है सामाजिक परिपक्वता। देखिए साथियों, बढ़ते हैं टॉपिक की ओर से, क्लास की ओर से। जो अपनी क्लास है आज वो सामाजिक परिपक्वता। अब साथियों आपको ये लगेगा कि सामाजिक परिपक्वता है क्या। चलो इस टॉपिक पे आने से पहले मैं आपको बता देता हूं, इसमें तथ्यात्मक जानकारी नहीं पूछी जाती है, कंसेप्चुअल चीजें पूछी जाती हैं, आपकी समझ देखी जाती है, तो समझ आधारित आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो साथियों आपको समझने का प्रयास करना है। तो देखिए, सामाजिक परिपक्वता लाने से पहले ये क्या है मैं आपको समझाता हूं। आप और हम सब क्या है, एक पर्सन है, व्यक्ति है, और व्यक्ति एज ए यो मान लीजिए एनिमल ही है जब तक कि वो सोसाइटी का मेंबर नहीं बनता। अब आपको ये लगेगा कि आखिर समाज क्या है। समाज सरल भाषा में साथियों कहा जाए तो समाज एक समूह का नाम है। ध्यान रखना, समूह और भीड़ में अंतर होता है। भीड़ में भी बहुत से लोग होते हैं लेकिन वो सिस्टमेटिक नहीं होते, व्यवस्थित नहीं होते, उनके बीच में कोई रूल रेगुलेशन नहीं होते, उनके बीच में कोई नियम नहीं होते हैं, कोई व्यवस्था नहीं होती है। तो भीड़ अनियंत्रित होती है, उसे रेगुलेट नहीं किया जा सकता, भीड़ अनुशासित नहीं होती है।
लेकिन जब बहुत से व्यक्ति समूह बना लेते हैं और वो उस समूह में कुछ आचरण करने के नियम होते हैं, अर्थात उस समूह का मेंबर व्यक्ति है तो उस समूह के द्वारा बनाए गए नियमों को मानेगा। तो उस जैसे ही हम कहें बहुत से व्यक्ति मिलकर या एक समूह अपने लिए कुछ नियम बना लेता है तो वो बन जाता है साथियों समाज। और कोई भी व्यक्ति, आप और हम भी, व्यक्ति समाज का एक सदस्य होता है। अब देखिए आपको एक आएगा, एक शब्द है नागरिक। उम्मीद करता हूं आपको व्यक्ति और समाज में अंतर समझ में आ गया। व्यक्ति पूर्णता प्राप्त करता है जब वो समाज का सदस्य बनता है। तो समाज और व्यक्ति को हम पृथक पृथक रूप में नहीं देखेंगे, अलग अलग रूप में नहीं देखेंगे। अब आपको लगेगा नागरिक क्या है। जब ये जो सोसाइटी थी, जो समाज था, वो एक राजनीतिक संगठन का रूप धारण कर देता है, तो राजनीतिक संगठन का रूप धारण कर लेता है तब उसको हम राज्य कहते हैं, जिसको अपन देश बोलते हैं, राज्य कहते हैं। और किसी राज्य का जो कोई सदस्य होता है, राज्य के सदस्य को नागरिक कहते हैं। और एजुकेशन का भी मुख्य उद्देश्य साथियों क्या है? एक अच्छा नागरिक तैयार करना। हमारा पूरा एजुकेशन सिस्टम चाहता है एक अच्छा नागरिक तैयार किया जाए। तो इसलिए ध्यान रखें, व्यक्ति से हम समाज की ओर बढ़े, समाज से हम राज्य की ओर बढ़े और राज्य से हम फिर नागरिक का कंसेप्ट समझने का प्रयास कर रहे हैं। अब आपको लगेगा कि ये चीज मैं क्यों बता रहा हूं, सामाजिक परिपक्वता टॉपिक पे ही आने वाला हूं पांच से सात मिनट बाद में, लेकिन जब इन टर्म्स को आप समझ जाएंगे तो आपको शिक्षण अभिरुचि से संबंधित जो जितने भी टॉपिक्स हैं उनको समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। अब देखते हैं साथियों विकास। अब क्योंकि साहब विकास की बात क्यों कर रहे हो? देखिए एजुकेशन जो है, शिक्षा है, जो हमारी लर्निंग है, उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? बच्चे का होलिस्टिक डेवलपमेंट, यानी सर्वांगीण विकास। और जब बच्चे का विकास करना है तो विकास की प्रक्रिया को हमें समझना पड़ेगा। तो यहां आते हैं साथियों विकास, तो विकास की प्रक्रिया कहां से शुरू होती है? विकास की प्रक्रिया जब बालक मां के गर्भ में ठहरता है, गर्भ धारण से लेकर और उसके मृत्यु तक जो चलती है प्रक्रिया, उस, उस प्रोसेस को हम कहते हैं विकास। अब आपको ये लगेगा कि विकास और उसका अधिगम, अधिगम यानी सीखना, आखिर विकास और सीखने का क्या संबंध है?
जब तक बालक का विकास नहीं होगा तब तक बालक सीख नहीं पाएगा, लर्निंग नहीं कर पाएगा। हम कहें लर्निंग के लिए विकास का होना जरूरी है। जैसे सरल शब्दों में कहा जाए कि आप बच्चे को कुछ सिखाना चाहते हो और उस स्तर का अगर उसका मस्तिष्क का विकास नहीं हुआ है, उसका मानसिक विकास नहीं हुआ है, तो बालक उस कंटेंट को, उस विषय वस्तु को नहीं सीख पाए। जैसे कि बहुत छोटा बच्चा है, अब पाँच साल का बच्चा, आप उसे न्यूटन के गति के नियम सिखाना चाहोगे तो नहीं सीख पाएगा, क्योंकि उसका अभी उतना मानसिक विकास, मानसिक शक्तियों का विकास नहीं हुआ है। तो अब हमें ये समझ में, अब लर्निंग क्या है और विकास में अंतर क्या है। विकास एक अपने आप चलने वाली प्रक्रिया है, ऑटोमेटिक चलती है, अपने आप चलती है। अर्थात विकास का संबंध परिपक्वता से है, यानी जैसे जैसे व्यक्ति की परिपक्वता एक ऐसी प्रक्रिया है जो अपने आप चलती है, उस प्रक्रिया को हम कहते हैं परिपक्वता। लेकिन विकास आजीवन होता है, मृत्यु तक चलता है। परिपक्वता एक निश्चित आयु, यानी जो मानी जाती है अठारह बीस वर्ष की आयु तक आकर पूर्णता को प्राप्त कर लेती है। तो हम कह सकते हैं गर्भ धारण से लेकर और करीब अठारह या बीस वर्ष की आयु तक जो प्रक्रिया चलती है वो परिपक्वता है। तो विकास अपने आप चलता है, अधिगम अर्जित किया जाता है। सीखना हम क्या करते हैं, अर्जित करते हैं, एक्वायर करते हैं। जैसे हमें क्या करना है, कोई चीज सीखनी है तो या तो हमें प्रैक्टिस करनी होगी या हम उसकी ट्रेनिंग लेंगे। तो अभ्यास या प्रशिक्षण के द्वारा हमारे बिहेवियर में, हमारे व्यवहार में कुछ चेंज होंगे और ये होने वाले जो चेंजेज हैं, जो हमारे बिहेवियर में जो चेंजेज हुए हैं, जो हमारे व्यवहार में जो परिवर्तन हुए हैं, उनको ही हम सीखना या लर्निंग कहते हैं, जिसे हिंदी में अधिगम कहते हैं। तो विकास की लर्निंग के लिए डेवलपमेंट जरूरी है। अगर डेवलपमेंट हुआ है तब तो वो लर्निंग कर पाएगा, ये इसका संबंध है। एक आपको ये समझना पड़ेगा कि समाजीकरण क्या है। समाजीकरण यानी कि सोशलाइजेशन। अब आपको ये लगेगा ये समाजीकरण क्या है, ये एक सीखने की प्रक्रिया है, इसका भी लर्निंग से संबंध है। समाजीकरण का भी संबंध किससे है, लर्निंग से। जैसे अब मैं आगे आपसे बढ़ता हूं, समाजीकरण एक सीखने की प्रक्रिया है। समाजीकरण क्या है साथियों? समाजीकरण एक प्रक्रिया का नाम, एक प्रोसेस का नाम है, प्रक्रिया का नाम, प्रक्रिया का नाम है समाजीकरण। और ये प्रक्रिया किसकी है? सीखने की।
इसके अंतर्गत क्या होता है, आप यूं समझें, कोई भी सोसाइटी है, कोई भी सोसाइटी है, समाज है, मैंने पहले बताया था व्यक्तियों का एक समूह होता है, एक सभा होती है व्यक्तियों की, उस सभा या वर्ग या समूह को हम क्या कहते हैं, समाज। और ये समूह क्या करता है, अपने व्यक्तियों के लिए कुछ नियम बनाता है, कुछ कानून बनाता है, कुछ परंपराएं बनाता है, कुछ रीति रिवाज बनाता है, इसी प्रकार से कुछ आदर्श बनाता है, कुछ मूल्य बनाता है, वैल्यूज, और इसी प्रकार से हम कह सकते हैं कि कुछ विश्वास बनाता है। यानी हम कह सकते हैं समाज में समाज के कुछ नियम होते हैं, समाज के कुछ कानून होते हैं, समाज की कुछ परंपराएं होती हैं, समाज की कुछ रीति रिवाज प्रथाएं होती हैं, समाज के कुछ आदर्श होते हैं, हर समाज के कुछ वैल्यूज मूल्य होते हैं, कुछ समाज के बिलीव्स यानी विश्वास होते हैं। अब इस समाज में जो लोग रह रहे हैं, इस समाज में किसी नए बच्चे का जन्म होता है तो वह अपने बड़े व्यक्तियों से, यानी अपने समाज में जो परंपराएं, नियम, कानून चल रहे थे उनको सीखता है और फिर धारण कर लेता है, अर्थात अपने जीवन में उन चीजों को उतार लेता है। तो हम ये कह सकते हैं समाजीकरण क्या है, एक पीढ़ी से, एक पीढ़ी से, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी परंपराएं सीखती है तो इसे ही समाजीकरण कहा जाता है। क्योंकि समाजीकरण की प्रक्रिया ही उस बालक को उस समाज के काबिल बनाएगी। वह समाज उस बालक से क्या उम्मीद रखता है, क्या अपेक्षाएं रखता है, उसके अकॉर्डिंग ये समाजीकरण की प्रक्रिया उस बालक को तैयार करती है समाज के लिए उपयोगी व्यक्ति या नागरिक साबित करने के लिए।
और अगर किसी बालक का सही ढंग से समाजीकरण हो गया, अर्थात अपने इन समाज के नियम कानून परंपराओं को समझ गया बालक, तो वह उस समाज के लिए उपयोगी है और समाज का उद्देश्य भी यही। तो अब मैं समझ पा, जहां तक है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, समाजीकरण एक सीखने का प्रोसीजर है, सीखने की एक प्रक्रिया है, या ये कहें एक नया बालक अपने समाज में, अपने परिवार में कैसे एडजस्ट होगा, तो उसको एडजस्ट करने में ये उसकी सोशलाइजेशन, समाजीकरण की प्रक्रिया उसे क्या करेगी, सहयोग करेगी। अब देखिए आगे बढ़ेंगे, जैसे कुछ और समझ में आएगा। अपना टॉपिक था सामाजिक परिपक्वता। तो साथियों उसमें मैंने बताया कि एक व्यक्ति है, यानी बालक है, और उसके सामने उसका समाज है, और समाज के कुछ नियम हैं, समाज की कुछ परंपराएं हैं, समाज की कुछ वैल्यूज हैं, समाज के कुछ आम, आम, वो बिलीव्स हैं, विश्वास हैं। बालक को समाज के इन सभी चीजों को समझना है। अगर समझ गया तब तो वह समाज के साथ एडजस्ट हो जाएगा, समायोजित हो जाएगा। और अगर वह समाज की इन रीति परंपराओं को, नियमों को, वैल्यूज को, विश्वासों को, आदर्शों को नहीं समझ पाया है तो वह समाज के साथ तालमेल नहीं बैठा पाए। तो जैसे ही व्यक्ति और समाज के बीच में समायोजन यानी तालमेल स्थापित हो जाता है, सामंजस्य बन जाता है सही ढंग से, ध्यान रखना, सही ढंग से तालमेल या समायोजन स्थापित हो जाता है, तो इसे ही कहा जाता है सामाजिक सामाजिक परिपक्वता। सामाजिक परिपक्वता, ध्यान रखना, सामाजिक परिपक्वता लर्निंग के थ्रू आएगी, सीखने के थ्रू आएगी, अधिगम के माध्यम से आएगी, क्योंकि समाज की जो वैल्यू है, समाज की जो प्रथाएं हैं, उनको बालक सीखेगा। तो ध्यान रखना, सामाजिक परिपक्वता के विकास में अधिगम एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और ध्यान रखना, अधिगम करने के लिए हमें समाजीकरण की प्रक्रिया को अपनाना पड़ेगा। इसलिए सामाजिक परिपक्वता की जो पहली सीढ़ी है, ध्यान रखना, सामाजिक परिपक्वता की पहली सीढ़ी, सामाजिक परिपक्वता सामाजिक परिपक्वता की पहली सीढ़ी, पहली सीढ़ी किसे माना गया है? समाजीकरण को माना। ये क्वेश्चन आ सकता है साथियों यो का कि यो, इसे आप समझने का प्रयास करें। जब तक बालक में समाजीकरण नहीं होगा तब तक उसमें सामाजिक परिपक्वता का विकास नहीं होगा। सामाजिक परिपक्वता आने के लिए क्या जरूरी है? उसे समाज के नियमों को सीखना होगा, और समाज के नियमों को सीखने के लिए किस प्रक्रिया की जरूरत पड़ती है? समाजीकरण की जरूरत पड़ती है। इसलिए सामाजिक परिपक्वता की पहली सीढ़ी क्या है साथियों? समाजीकरण। ये क्वेश्चन यो का क्यों पूछा जाएगा, सामाजिक परिपक्वता की पहली सीढ़ी है, तो उसका आंसर बनेगा समाजीकरण। अब साथियों आगे बढ़ते हैं और अब हम पढ़ते हैं समाजीकरण की विधियां। ये जो सोशलाइजेशन की प्रक्रिया है, जो समाज से हमें प्रथाओं को, रीति रिवाजों को, मूल्यों को सीखना है, तो सीखने के लिए हम किन विधियों को, किन उपायों को अपनाएंगे? तो एक उपाय है पहला साथियों, जैसे हम देख रहे हैं उपदेश। जैसे कि हम बच्चे के सामने उपदेश देते हैं, कुछ कहानियां सुनाते हैं, तो उनके माध्यम से भी बालक का सोशलाइजेशन होता है, समाजीकरण होता है, समाज के मूल्य, वैल्यू, रीति रिवाज उसके अंदर आत्मसात करता है बालक, उनको सीख जाता है। तो उपदेश के द्वारा भी, अनुकरण के द्वारा। अब बालक क्या करता है, कई बार अपने बड़ों को, अपने माता पिता को, अपने भाई को, अपने गुरुजी को कुछ व्यवहार करते हुए देखता है और उन व्यवहारों को वह अपने जीवन में उतार लेता है, इसे कहा जाता है अनुकरण। तो अनुकरण के द्वारा भी हम आ, सामाजिक परिपक्वता की ओर बढ़ते हैं, सामाजिक की प्रक्रिया को अपनाते हैं। इसी प्रकार से पहचान, जिसे हम तादात्म्य भी बोलते हैं, तादात्म्य, तादात्म्य, इसमें क्या होता है कि आप किसी से अपने आप को रिलेट करना, हमें किसी रोल मॉडल है अपना, जैसे कि कोई व्यक्ति एपीजे अब्दुल कलाम साहब को अपना रोल मॉडल मान लेता है, तो उसका जैसा बनने का प्रयास करता है, उसके जैसे गुणों को धारण करने का प्रयास करता है। तो इस प्रक्रिया को हम तादात्म्य कहते हैं। तादात्म्य के, के द्वारा भी हम समाजीकरण को बढ़ाते हैं। इसी प्रकार पुरस्कार एवं दंड, कई बार बालक को हमें सिखाने के लिए अगर उसने समाज के अकॉर्डिंग काम किया, जो समाज के वैल्यूज हैं, जो समाज के मोरल्स हैं, जो समाज की रीति रिवाज हैं, जो समाज के नियम हैं, उनके अनुसार अगर बालक ने कार्य किया तो हम उसे पुरस्कार देते हैं और बालक सीख जाता है कि ये काम समाज तुझसे करवाना चाहता है, ये करने योग्य कार्य है। और कई बार बालक क्या करता है कि कुछ ऐसे कार्य करता है जो समाज विरुद्ध है, जिन्हें समाज थोड़ा अनैतिक मानता है, समाज जिन्हें गलत मानता है, तो ऐसा कार्य करने पर बालक को दंड दिया जाता है। तो बालक यह सीख जाता है कि इस कार्य को समाज गलत मानता है, तुझे कार्य नहीं करना है। तो समाजीकरण की ये मुख्य रूप से चार विधियां थी साथियों, उपदेश के द्वारा, अनुकरण के द्वारा, पहचान और पुरस्कार और दंड। उम्मीद करता हूं आपको समाजीकरण की प्रक्रिया की जो विधियां थी वो समझ में आई होंगी। अब आगे बढ़ते हैं और वो है बेटा सामाजिक परिपक्व व्यक्ति की विशेषताएं। एक ऐसा व्यक्ति जो सामाजिक रूप से परिपक्व है तो उसमें ऐसी कौन सी विशेषताएं मिलेंगी, हम कैसे पहचानें? तो देखिए उसको हम लेके चलते हैं साथियों कि जो सामाजिक परिपक्व व्यक्ति है वो उसका जो सामाजिक व्यवहार होगा वो उच्च स्तरीय उच्च स्तरीय होगा, उच्च स्तरीय सामाजिक व्यवहार होगा। इसका तात्पर्य क्या हुआ? इसका अर्थ हुआ है कि जो समाज के नैतिकता है, समाज की जो समाज की नियम है, जो समाज की रीति रिवाज है, उनको मानने वाला होगा और बहुत ज्यादा मानने वाला होगा। तो उसका जो सामाजिक व्यवहार है वो यूं कहा जाए उसका व्यवहार एक प्रकार से समाज के अकॉर्डिंग होगा, समाज के विरुद्ध नहीं होगा। जैसा समाज चाहता है उस समाज के अनुरूप ही वो अपना जीवन जीता है, तो उसका जो सामाजिक व्यवहार होगा वो उच्च स्तरीय पाया जाता है। निम्न स्तरीय उसे कहा जाता है जो समाज के अकॉर्डिंग नहीं जीता है। सामाजिक हित को सामाजिक हित को ये बढ़ावा देने वाला व्यक्ति हो। एक तरफ ऐसे व्यक्ति के सामने उसका खुद का हित हो, स्वार्थ हो, और दूसरी तरफ सामाजिक हित हो, तो वह व्यक्तिगत स्वार्थ को छोड़ देता है और सामाजिक हित को महत्व देता है। तो हम कहते हैं सामाजिक हित को जो व्यक्ति महत्व देता है वो सामाजिक रूप से परिपक्व व्यक्ति है।
इसी प्रकार से उसका व्यवहार निष्पक्ष होगा, निष्पक्षता वाला, अर्थात वह भेदभाव नहीं करेगा, वो जो सही होगा उसके अकॉर्डिंग ही बात करेगा। तो हम कहेंगे उसके व्यवहार में एक निष्पक्षता पाई जाती है, पार्शियलिटी नहीं देखी जाती है, ठीक है ना। फिर इसी प्रकार से गंभीरता, गंभीरता से अर्थ ये नहीं कि वो चुपचाप रहेगा, गंभीरता से तात्पर्य है जो सामाजिक मुद्दे हैं उनके प्रति वो सिंसियर होगा, लापरवाह नहीं होगा। जो सा, समाज से जुड़े हुए मुद्दे हैं, समाज सामाजिक सरोकार के जो मामले हैं, उन पर वह पूरी गंभीरता से और सजगता से अपना रेस्पॉन्स देगा, उसमें अपनी सहभागिता पूरी निभाएगा, अर्थात वो लापरवाह नहीं होगा, एक्टिव रहेगा समाज में अपना योगदान देने के लिए। इस प्रकार से ये साथियों सामाजिक रूप से परिपक्व व्यक्ति की विशेषताएं हैं, जिनमें हमने लिखा उसका उच्च स्तरीय सामाजिक व्यवहार होगा, सामाजिक हित को वो ज़्यादा महत्व देगा, उसका व्यवहार निष्पक्षता वाला होगा और उसमें सिंसियरिटी बहुत ज़्यादा पाई जाएगी। इसी प्रकार से साथियों अब देखते हैं सामाजिक परिपक्वता के स्रोत या अभिकरण। हम ये देख रहे हैं कि जो सामाजिक रूप से परिपक्व व्यक्ति है उसमें सामाजिक परिपक्वता आती कैसे है, उसके सामाजिक परिपक्वता के विकास में कौन कौन सी एजेंसियों का योगदान है। तो इसको साथियों विद्वानों ने दो कैटेगरी में बांटा है, जिसे प्राइमरी रिसोर्सेज यानी प्राथमिक अभिकरण और सेकेंडरी रिसोर्सेज यानी कि द्वितीयक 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 होगा सेकेंडरी यानी द्वितीयक अभिकरण। अब देखिए प्राथमिक अभिकरण में कौन कौन से आते हैं। प्राथमिक अभिकरण में परिवार, क्योंकि बालक जन्म लेते ही वो कहाँ रहता है, अपने परिवार में रहता है, माता पिता के पास, चाचा चाची के पास, भाई बहनों के पास, दादा दादी के पास, या यूं कहें फैमिली और बड़ी है तो उनके पास, तो परिवार में रहता है। अब परिवार कैसा व्यवहार करता है, किस ढंग से बोलता है, किस ढंग से बैठता है, तो बालक उन सभी चीजों को देखता है और देख देख कर उन चीजों को सीखता भी है और फिर बालक भी वैसा ही व्यवहार कर, करता है। आपने देखा होगा किसी परिवार में बहुत ही लोग संस्कारित हैं तो उसका बच्चा बड़ा होता जाता है, वो संस्कारित होता जाता है। और कहीं मान लीजिए शराबी हैं, कबाबी हैं और गाली गलौज करते हैं तो उनका बच्चा भी बड़ा होता जाता है, पाँच छः साल का होता है तो गालियाँ निकालने लग जाता है। तो यहाँ क्या है कि वो कहाँ से सीख रहा है, अपने परिवार से। इसी प्रकार परिवार के बाद उसके जो फ्रेंड्स होते हैं, दोस्त होते हैं, वो दोस्तों से भी कई चीजें सीखता है।
मैंने पहले ही कहा था कि समाज में जो नियम कानून कायदे उनको बालक कहां कहां से सीखता है और जिनको सीखने को हम सामाजिक परिपक्वता कहते हैं। क्योंकि सामाजिक जब सीखेगा बालक तो समाज के साथ एडजस्ट हो जाएगा और समाज के साथ एडजस्ट होने की जो क्षमता है उसको ही हमने क्या कहा है, सामाजिक परिपक्वता। तो अपने परिवार से सीखेगा, मित्रों से सीखेगा, मित्रों के बाद अड़ोसी पड़ोसी जो हैं, घर के आसपास जो लोग रहते हैं वो कैसे लोग हैं, तो उनसे भी बालक सीखता है। इसी प्रकार अपने रिश्तेदारों, जैसे उसकी बुआ आ गई, उसका मामा आ गया, कोई और रिश्तेदार आ गया, तो रिश्तेदारों के आचरण को, व्यवहार को देखकर भी बालक सीखता है। इसी प्रकार से उसके घर में कौन कौन से कल्चरल फेस्टिवल मनाए जाते हैं, उत्सव मनाए जाते हैं, होली, दिवाली या कोई और त्यौहार मनाए जाते हैं, उनसे भी बालक सीखता है। तो ये जो अभिकरण है ये साथियों प्राइमरी रिसोर्सेज है, प्राथमिक अभिकरण है। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा सामाजिक परिपक्वता का निम्न में से कौन सा प्राथमिक स्रोत नहीं है, तो इनमें से साथियों तीन दे देगा और इनमें से कोई एक दे देगा, तो आंसर बनेगा ये। यानी प्रश्न पूछा जाए निम्न में से कौन सा अभिकरण सामाजिक परिपक्वता का प्राथमिक अभिकरण के अंतर्गत आता है, तो तीन तो इधर के देगा और एक इधर का देगा, इधर वाला आंसर बन जाएगा। तो यानी आपको ये क्लियर मालूम होना चाहिए प्राथमिक अभिकरण कौन से हैं सामाजिक परिपक्वता के और द्वितीयक अभिकरण कौन से। अब आते हैं साथियों प्राथमिक अभिकरण के बाद में, यहां ध्यान रखना प्राथमिक और द्वितीयक अभिकरण में ज्यादा महत्वपूर्ण कौन से हैं, प्राथमिक अभिकरण महत्वपूर्ण है सामाजिक परिपक्वता के लिए। द्वितीयक अभिकरण में क्या कौन कौन से आते हैं, द्वितीयक अभिकरण में शिक्षण संस्थाएं जैसे स्कूल आ जाएगा, कॉलेज आ जाएगा। यानी ध्यान रखना विद्यालय या कॉलेज प्राथमिक अभिकरण में नहीं है, ये द्वितीयक अभिकरण में। इसी प्रकार कोई राजनीतिक संस्थाएं जैसे संसद हो गया, राज्यसभा होगी, लोकसभा हो गई, या फिर मान लीजिए कि आप पॉलिटिकल पार्टी होगी, ये जो सारी संस्थाएं इनसे भी व्यक्ति बहुत सी चीजें सीखता है, इसलिए इनको हम द्वितीयक अभिकरण में शामिल करेंगे। इसी प्रकार से कुछ धार्मिक संस्थाएं जैसे कोई मंदिर हो सकता है, कोई ट्रस्ट हो सकती है रिलीजन से संबंधित, तो वो धार्मिक संस्थाओं से भी जब बालक सीखता है, ये धार्मिक संस्थाएं, राजनीतिक संस्थाएं और शिक्षण संस्थाएं द्वितीयक अभिकरण में आएंगी। फिर आता है कोई सांस्कृतिक संस्थाएं जैसे कोई स्पोर्ट्स से संबंधित कोई एकेडमी है या कोई डांस एकेडमी है या कोई म्यूजिक एकेडमी है, उससे संबंधित जो संस्थाएं हैं उनसे भी जो बालक कुछ सीखता है वो द्वितीयक अभिकरण में आएगा। ध्यान रखना कोई फेस्टिवल है वो प्राथमिक अभिकरण में आए।
तो इस प्रकार से साथियों अपने सामाजिक परिपक्वता की जो अभिकरण थे उनको दो रूपों में बांटा, दो प्रकारों में बांटा, प्राथमिक अभिकरण और द्वितीयक अभिकरण। पुनः दोहरानो, प्राथमिक अभिकरण में परिवार, मित्र, पड़ोसी, रिश्तेदार और उत्सव ये आएंगे। द्वितीयक अभिकरण में विद्यालय, कॉलेज यानी शिक्षण संस्थाएं, राजनीतिक संस्थाएं, धार्मिक संस्थाएं और सांस्कृतिक संस्थाएं। उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं। अब पढ़ते हैं साथियों सामाजिक परिपक्वता के लक्षण। यानी हम फिर भी ये तो समझ गए सामाजिक परिपक्वता क्या है, हमने एक डेफिनेशन तो समझ ली है कि जब व्यक्ति समाज के साथ एडजस्ट करने की क्षमता उत्पन्न हो जाती है, समाज के साथ उचित रूप से समायोजन स्थापित कर लेता है, तो वही सामाजिक परिपक्वता है। लेकिन इसमें और कौन कौन सी बातें हैं, जैसे यह सामाजिक परिपक्वता किसका परिणाम है? सामाजिक विकास का परिणाम। ध्यान रखना, बच्चे का विकास के कई आयाम माने गए हैं, चार आयाम माने गए हैं, जिनमें मुख्य तीन हैं। देखिए, एक होता है शारीरिक विकास, जिसे हम गतिक विकास कहते हैं, इसे हम क्रियात्मक विकास भी कहते हैं, क्रियात्मक विकास। इसी प्रकार से एक होता है संज्ञानात्मक विकास, संज्ञानात्मक विकास, इसे, इस संज्ञानात्मक विकास को हम मानसिक विकास भी कहते हैं। तो एक तो होगा क्रियात्मक विकास, यानी जिसका शरीर से डेवलपमेंट से संबंधित है। दूसरा है संज्ञान का विकास, यानी मानसिक शक्तियों का विकास। और तीसरा आ जाता है जिसे हम कहेंगे सामाजिक विकास। मुख्य रूप से विकास के ये चार आयाम हैं, क्रियात्मक, ज्ञानात्मक और सामाजिक। तो अब ये सामाजिक विकास है तो हमें ये देखना है जो सामाजिक परिपक्वता है वो बालक के विकास के कौन से पक्ष से संबंधित है, तो वो सामाजिक विकास से संबंधित है। सामाजिक परिपक्वता का संबंध विकास के कौन से डोमेन से है, कौन से आयाम से है, तो वो सामाजिक विकास से। जैसे जैसे बालक का सामाजिक विकास होता है उसमें सामाजिक परिपक्वता आ जाती है। तो सामाजिक परिपक्वता किसका परिणाम है? सामाजिक विकास का परिणाम है, रिजल्ट है। रिजल्ट कौन है? सामाजिक परिपक्वता। लेकिन किसका रिजल्ट है वो? सामाजिक विकास का। जैसे जैसे बालक का सामाजिक विकास होता है, बालक सामाजिक परिपक्वता को धारण करता चला जाए। फिर आता है संस्कृति को जीवन में उतारना।
ये जो जैसे ही बालक सामाजिक रूप से परिपक्व होता है तो वो अपनी जो संस्कृति के जो वैल्यू है, जो संस्कृति के मूल्य हैं, या यूं कहें वो जो संस्कृति है उसको अपने जीवन में उतार लेता है और उसके अकॉर्डिंग ही वो आचरण करने लगता है, व्यवहार करने लगता है। तो हम कह सकते हैं कि अपनी संस्कृति को अपने जीवन में उतार लेता है किसकी वजह से? जब बालक सामाजिक रूप से परिपक्व हो जाता है। बुद्धि द्वारा प्रभावित सामाजिक परिपक्वता का विकास जो हो रहा है वो बुद्धि पर भी निर्भर करता है। समाज के नियमों को समझना है, समाज की रीति रिवाजों को समझना है, समाज की प्रथाओं को समझना है, समाज की मूल्यों को समझना है, समाज के आदर्शों को समझना है। तो अगर जिस बालक का बुद्धि तेज होगी, आईक्यू तेज होगा, तो वह इन चीजों को जल्दी समझ पाएगा, जल्दी सीख पाएगा। और जिस बालक की आईक्यू कमजोर होगी तो वह बालक समाज के रीति रिवाज परंपराओं को सीखने में, समझने में ज्यादा समय लेगा। तो हम ये कह सकते हैं सामाजिक परिपक्वता बुद्धि सामाजिक परिपक्वता को प्रभावित करती है। तेज बुद्धि होगी, तीव्र बुद्धि होगी तो सामाजिक परिपक्वता जल्दी आएगी, और अगर आईक्यू कमजोर होगा तो सामाजिक परिपक्वता लेट आएगी या कम आएगी। फिर आता है परिवार। मैंने पहले बताया था, अभिकरणों में समझा है, परिवार का महत्वपूर्ण योगदान है सामाजिक परिपक्वता में। मित्रों का, विद्यालय का, इनकी महत्वपूर्ण भूमिका है। सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका है परिवार की। और ध्यान रखना साथियों, ये सामाजिक परिपक्वता जैसे जैसे बालक की आयु बढ़ती जाती है, सामाजिक परिपक्वता और ज्यादा होती जाती है। यही कहें कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है बालक की, वो सामाजिक रूप से अधिक परिपक्व होता जाता है, क्योंकि उम्र के साथ उसका सामाजिक विकास बढ़ेगा और सामाजिक विकास का ही परिणाम क्या है, सामाजिक परिपक्वता है। तो देखिए साथियों, सामाजिक परिपक्वता के लक्षणों में आपको यह समझा दिया, सामाजिक विकास का परिणाम क्या है, सामाजिक परिपक्वता। सामाजिक परिपक्वता जब बालक में आती है तो वो अपने जीवन में संस्कृति को उतार लेता है। बुद्धि पर, का भी प्रभाव हम देखते हैं सामाजिक परिपक्वता में। परिवार, मित्र, विद्यालय की भी महत्वपूर्ण भूमिका है और आयु के साथ सामाजिक रूप से बालक और ज्यादा परिपक्व होता जाता है। अब देखिए साथियों, अब आता है कि सामाजिक परिपक्वता के विकास में, ध्यान से सुनना, सामाजिक परिपक्वता के विकास में शिक्षक का क्या रोल है, शिक्षक की भूमिका। क्योंकि आप और हम शिक्षक बनने वाले हैं, तो शिक्षक का क्या रोल हो सकता है जो बालक को सामाजिक रूप से परिपक्व बनाए।
और बालक सामाजिक रूप से परिपक्व बनेगा तो उस समाज के लिए उपयोगी साबित होगा। तो हमें बालक को समाज के लिए उपयोगी साबित करना है और उपयोगी साबित करना है तो उससे हम, हमें क्या है, उस समाज की मूल्यों को, आदर्शों को, रीति रिवाजों को, परंपराओं की समझ बालक के अंदर विकसित करनी है। तो शिक्षक उसमें क्या रोल अदा कर सकता है? तो शिक्षक की भूमिका, पहले तो ये शिक्षक अपने आप को आदर्श के रूप में प्रस्तुत करे। टीचर जो है वो बालक के रोल मॉडल होता है, तो बालक के सामने रोल मॉडल के रूप में ही प्रस्तुत हो, क्योंकि बालक शिक्षक को देखकर बहुत सी चीजें सीखता है। तो शिक्षक को अपने आप को एक आदर्श रूप में ही बालक के सामने प्रस्तुत करना चाहिए। दूसरा, अच्छी भावना या अच्छी आदतें, शिक्षक खुद के अंदर भी अच्छी आदतें रखे और अच्छी आदतें ही बालक में विकसित होने के उन्हें अवसर प्रदान करे। अच्छी भावना, अच्छी आदतों का अगर विकास शिक्षक करता है तो बालक का सामाजिक विकास सही दिशा में होगा। इसी प्रकार बालक को समूह में रहने और उनमें सहयोग की भावना पैदा। अगर कुछ बालक होते हैं इंट्रोवर्ट होते हैं, अंतर्मुखी होते हैं, तो धीरे धीरे बालक को बहिर्मुखी बनाने का प्रयास करना चाहिए। या हमें टीचर को ऐसे इवेंट्स करवाने चाहिए कि बालक अकेला न बैठे बल्कि ग्रुप में उस प्रोजेक्ट को करे, बालक सामूहिक रूप से खेले, बालक सामूहिक रूप से पढ़े, यानी कि एक प्रकार से वो समूह में रहे और आपस में आ, मिलकर किसी कार्य को करे। तो सामूहिकता की जब भावना का विकास किया जाएगा तो बालक में सामाजिक परिपक्वता का विकास होगा। सामाजिकरण को बढ़ावा, अर्थात उस प्रक्रिया को बढ़ावा देना चाहिए जो समाज की रीति रिवाज परंपराओं को सीखने में सहायक बनती है। अगर हम समाजीकरण के अवसर प्रदान करेंगे, सीखने के अवसर प्रदान करेंगे, तब तो बालक सीख पाएगा, और हम उसका समाजीकरण की प्रक्रिया को ही रोक देंगे तो बालक नहीं सीख पाएगा। तो शिक्षक को समाजीकरण को बढ़ावा देना चाहिए। इसके अलावा शिक्षक को क्या करना चाहिए, समाज में कौन कौन से दोष हैं, समाज में कौन कौन सी बुराइयां हैं, उनकी स्टडी करनी चाहिए टीचर को, उनका अध्ययन करना चाहिए सामाजिक बुराइयों का। फिर उन सामाजिक बुराइयों से बच्चे को बचाना भी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि समाज में जो बुराइयां हैं वो बच्चे के अंदर आ जाए। अगर समाज की जो बुराइयां उसके अंदर आ जाएगा तो जो उसका समाजीकरण की जो प्रक्रिया थी वो सही दिशा में नहीं होगी, और समाजीकरण सॉरी समाजीकरण की प्रक्रिया सही दिशा में नहीं होगी तो उसका सामाजिक परिपक्वता का विकास भी सही नहीं होगा। और जब उसका सामाजिक परिपक्वता का विकास सही ढंग से नहीं होगा तो वह समाज के लिए उपयोगी भी साबित नहीं होगा।
इसके अलावा शिक्षक क्या कर सकता है, एक मोटिवेटर के रूप में बच्चों को ऊर्जावान रखे, एक प्रेरक के रूप में कार्य करे, बच्चों को हमेशा मोटिवेट रखे सीखने के लिए और समाजीकरण के लिए। इसी प्रकार से व्यक्तिगत और सामूहिक व्यवहारों का अध्ययन करें। बालक इंडिविजुअल रूप से क्या कर रहा है और अपने ग्रुप के अंदर वो कैसा व्यवहार करता है, अकेला रहता है तो कैसा व्यवहार करता है, उसका ढंग से अध्ययन करें और फिर बालक में जो कमियां हैं उन कमियों को दूर करवाने की कोशिश करें। इस प्रकार शिक्षक एक शिक्षक की एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी बन जाती है बालक के सामाजिक परिपक्वता के विकास में। साथियों, उम्मीद करता हूं आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और जैसे ही अपने सारे टॉपिक खत्म हो जाएंगे उसके बाद में हम एमसीक्यू की क्लासेज लाएंगे तो आपकी और समझ विकसित हो जाएगी। धन्यवाद।